एग्रीकल्चर एक्सटेंशन असिस्टेंट हो या junior agriculture extension officer, agriculture department की पोस्टों पर बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा। जम्मू कश्मीर के युवा एग्रीकल्चर के साथ जुड़े हुए हैं, उनका ये कहना है कि हम कम्पीट करना चाहते हैं, हम competition में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, लेकिन हमें मौका ही नहीं दिया जा रहा। मेरे साथ इस समय जम्मू कश्मीर Agricultural Student Association के प्रेसिडेंट दिव्यांश वर्मा है। इन्हीं से समझते हैं कि आखिर मामला क्या है। दिव्यांश, जो अभी रिसेंटली जो एग्रीकल्चर एक्सटेंशन असिस्टेंट्स हैं, उन्होंने प्रोटेस्ट किया, उन्होंने ये कहा कि कश्मीर में डीपीसीज करके जो कश्मीर में उन्हीं के काउंटर पार्ट्स हैं उन्हें प्रमोट कर दिया गया, हमें भी प्रमोट किया जाए, और उनकी प्रमोशन का जो आ, काम है वो चल भी रहा है। आपसे समझना चाहूँगी कि इस प्रमोशन में आखिर दिक्कत क्या है और क्या है ये जूनियर एक्सटेंशन असिस्टेंट ऑफिसर की पोस्ट पर बवाल।
अ, सबसे पहले तो मैं आपका बड़ा बड़ा शुक्रगुजार हूँ, धन्यवाद करता हूँ thestraightline का। ये जो डीपीसीस की बात ये लोग कर रहे हैं, अ, हमें तो ये समझ नहीं आ रहा कि पिछले दिनों तो मर्जर की बात हो रही थी कि दोनों पोस्ट्स को मर्जर किया जाएगा ताकि जो एईएस की पोस्ट है वो अबॉलिश की जाए, क्योंकि जो एईए पोस्ट है एग्रीकल्चर एक्सटेंशन असिस्टेंट, वो किसी पॉलिसी के तहत नहीं बनाई गई थी। वो एक तबके को एक, एक वन टाइम जो है एक प्रिविलेज दी गई थी जिसमें कुछ लोगों को जो कि रहबर ज़राअत के एम्प्लॉयज़ थे उनको परमानेंट किया गया था, अब्जॉर्ब किया गया था डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर द्वारा। अब ना तो वो किसी competition के तहत थे, ना उन्होंने कोई इंटरव्यू या कोई एग्ज़ाम क्वालिफाई किया था, उन लोगों ने जस्ट एक प्रोटेस्ट किया था और प्रोटेस्ट के बाद उनको रहबर ज़राअत में उनको एब्जॉर्ब किया गया। उसके बाद फिर दोबारा उन्होंने प्रोटेस्ट किया और उसके बाद उनको एब्जॉर्ब करके उनके लिए स्पेशली एक पोस्ट क्रिएट गई, की गई जिसका नाम है एग्रीकल्चर एक्सटेंशन असिस्टेंट, जिसकी कोई सर्विस जो है पॉलिसी नहीं थी, ना रिक्रूटमेंट पॉलिसी के तहत वो पोस्ट फॉल करती थी। अब यही लोग कह रहे हैं कि अब हमें ही प्रमोट करके जेईओज बना दो, मतलब जूनियर एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर बना दो। और हमें ये समझ नहीं आ रहा कि अगर इन्हीं की प्रमोशन होती रहेगी तो जो नौजवान युवा हैं, जो अनएम्प्लॉयड एग्रीकल्चर यूथ है, जो डिग्रीज करके एमएससी, बीएससी और इवन की पीएचडी करके बैठे हैं, वो लोग कहाँ पर जाएंगे? ये लोग अगर डीपीसीज की बात कर रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि लोगों ने प्रोटेस्ट किया, उसके बाद उनको पहले रहबर ज़राअत लगाया गया, फिर उसके बाद उन्होंने प्रोटेस्ट किया, उनको एब्जॉर्ब करके परमानेंट किया गया, फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड उनकी सैलरी है। अब वही लोग कह रहे हैं कि अब हमें ही प्रमोट कर दीजिए और नए यंग ग्रेजुएट्स को जो है वो मौका मत दीजिए। तो मुझे समझ में नहीं आ रहा ये कौन सी पॉलिसी गवर्नमेंट की तरफ से है और ये किस तरीके का, जैसा कि आपके मैं इंटरव्यू में कल देख रहा था अभिनव शर्मा जी के साथ जो हुआ, उन्होंने कहा कि इन लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। मेरे ख्याल से उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन वर्ड को थोड़ा सा मिस इंटरप्रेट किया है। मैं उनको ये करेक्ट करना चाहूँगा अभिनव शर्मा जी कि जो डिस्क्रिमिनेशन है वो अलग वर्ड है, उसका मतलब अलग है। जब दो लोगों में कोई चीज़ इक्वली डिवाइड ना हो, जब एक को प्रिविलेज मिले तो वो डिस्क्रिमिनेशन है। यहाँ पर ऑलरेडी उनको जॉब्स मिल चुकी हैं, यहाँ पर वेल सेटल्ड हैं वो लोग, और दूसरी जगह जो हमारे यूथ हैं, जो अनएम्प्लॉयड हैं, जो इतने इतने सालों से डिग्रियां करके बैठे हुए हैं, उनको कोई पूछ नहीं रहा, उनके लिए कोई सर्विस पॉलिसी या कोई रिक्रूटमेंट पॉलिसी नहीं है। डिस्क्रिमिनेशन उनके साथ हो रही है या जो ऑलरेडी डिपार्टमेंट में बैठ के मज़े की नौकरी कर रहे हैं उनके साथ हो रही है।
डिस्क्रिमिनेशन से उनकी मुराद ये थी कि ऑलरेडी कश्मीर में जो है डीपीसी क्रिएट करके ऑफिसर्स को प्रमोट कर दिया गया। अब जम्मू के लोगों का ये कहना था कि उन्हें प्रमोट कर दिया, हमें क्यों नहीं? जो जनरली होता भी आया है कि आप एक ही जो पोजीशन पर लोग हैं उनको कश्मीर डिवीज़न में अगर प्रमोट कर रहे हैं, जम्मू डिवीज़न में नहीं कर रहे, तो उनका ये कहना था कि ये तो साफ डिस्क्रिमिनेशन है, क्योंकि हम जब लगे एक ही पॉलिसी के तहत, हम जब लगे एक ही समय पर, तो अब उनकी प्रमोशन हमसे पहले क्यों? तो आप कैसे देखते हैं इसे कि क्या कश्मीर में भी जो कदम ले उठा लिए गए कि उन्हें प्रमोट कर दिया गया, क्या वो भी गलत है या वहाँ का सीन अलग है, हमें केवल जम्मू से मतलब है?
देखिए, ऐसा है, मुझे ये समझ नहीं आता कि हमारे यहाँ के जो एसोसिएशन के प्रेसिडेंट्स हैं या इवन की एम्प्लॉयज़ हैं, वो लोग क्यों हमेशा कश्मीर को देख के चलते हैं, कश्मीर में ऐसा हो गया। जो कश्मीर में हुआ वो गलत था, गलत था, सरासर गलत था, और वहाँ के जो स्टूडेंट एसोसिएशन थी उनको वहाँ पर प्रोटेस्ट करना चाहिए था, क्योंकि मर्जर की बात हुई थी हमारी, मर्जर होगा, रीऑर्गेनाइजेशन होगा डिपार्टमेंट में, उसके बाद ही न्यूली जो रिक्रूटमेंट्स हैं वो होंगी। जब डीपीसीज आप कर रहे हैं, डीपीसी का मतलब ये हुआ कि आप उसको एनुअली प्रमोट करते जाएंगे बैच बाय बैच, तो उस हिसाब से तो कभी पोस्ट एडवर्टाइज ही नहीं होंगी। और जब आप डीपीसी कर रहे हैं, that means कि आपकी जो नीचे एईए की पोस्ट बचती है वो वैकेंट हो जाती है। तो आप लोग इसका मतलब ये चाहते हैं कि जो यंग ग्रेजुएट्स हैं वो एईएज लगें, जबकि एईएज के लिए कोई एग्जाम नहीं हुआ था, कोई इंटरव्यू नहीं हुआ था, उनको डायरेक्टली एक पॉलिसी के तहत उनको एब्जॉर्ब किया गया, वन टाइम एडजस्टमेंट थी वो। दूसरा मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो बात कर रहे हैं कश्मीर डिवीज़न की, आपको याद होगा थर्टी दिसंबर को 153 पोस्ट एडवर्टाइज हुई थी, जिसमें मैक्सिमम नंबर कश्मीर का था और जम्मू के लिए हार्डली 20 नंबर ऑफ पोस्ट थी। हमने उसके खिलाफ प्रोटेस्ट किया था, उसके अगेंस्ट। अगर कश्मीर की वो पॉलिसी सही थी और अगर कश्मीर के डायरेक्टरेट से जो पोस्टें निकली थी वो इतनी वैलिड थी, तो उनको एक दिन में क्यों वापस लिया गया, क्यों विड्रॉ किया गया? जब डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने उसमें इंटरवीन किया तो क्यों एक ही दिन में पोस्टों को विड्रॉ किया गया? That means उसमें बहुत सारे लैकूनास थे, लूप होल्स थे, उनको पता था कि ये हमारा गलत डिसीजन है, लेकिन हमारे इस रियासत में जम्मू कश्मीर जो अब यूनियन टेरिटरी बन चुकी है, यहाँ पर आए दिन ऐसा होता रहता है कि एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा इतने गलत गलत सर्कुलर्स और ऑर्डर्स आ जाते हैं।
क्या क्या लैक्यूनास थे उस एडवर्टीजमेंट में?
उसमें लैकुनाज ये थे मैडम कि जो एईए की पोस्ट है, जब आप कह रहे हैं कि हम रीऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं डिपार्टमेंट में, जब किसी चीज़ का पुनर्गठन हो रहा है, रीऑर्गेनाइजेशन हो रहा है, तो आप उन पोस्टों को कैसे एडवर्टाइज कर सकते हैं? मतलब अगर एक मैटर जुडिशरी में है, उसके मैटर के रिलेटेड आप कोई डिसीजन कैसे ले सकते हैं जब वो ऑलरेडी प्रोसेस में है? जब आप कह रहे हैं कि पोस्टें कन्वर्ट हो जाएंगी, पोस्टें चेंज हो जाएंगी, हम कोई पॉलिसी बना रहे हैं, जब आप कोई पॉलिसी बना रहे हैं उसमें से आपने 153 पोस्ट कहाँ से निकाल ली और वो क्या उनकी वैलिडेशन क्या है, जबकि वो पोस्टें हमारी हैं ही नहीं। तो ये सारे इवेंट्स हैं मैम, ये बहुत पुराने टाइम से चल रहे हैं ये इवेंट्स, और इसमें बहुत सारा एक आप कह सकते हैं कि एक स्कैम इसको आप नाम दे सकते हैं, जो कि लास्ट जो रूलिंग गवर्नमेंट थी पीडीपी की, जिसमें महबूबा जी सीएम थी और हंजूड़ा साहब एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे, उनके टाइम पे वो कैबिनेट मंत्री थे, उनके टाइम पे एक एसआरओ क्रिएट किया गया, स्टेचुरी रूल्स क्रिएट गए किए गए, जिसके तहत जो हमारे यंग एग्रीकल्चर प्रोफेशनल्स हैं, जो ग्रेजुएट्स हैं, जो टेक्नोक्रेट्स हैं, उनके बिल्कुल हाथ काट दिए गए कि वो अब डिपार्टमेंट में एंटर ही ना हो सकें। और पता नहीं क्यों एक स्पेशल ट्रीटमेंट, एक फेवरेटिज्म एक तबके को दिया गया कि उन्हीं को परमानेंट करके फिर उन्हीं को प्रमोट, अब आगे उन्हीं को मेरे ख्याल से डायरेक्टर भी बना देंगे।
जैसे कि आप कह रहे हैं कि आपके साथ डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है कि आपको एंटर ही नहीं करने दिया जा रहा है डिपार्टमेंट में, आपसे समझना चाहूँगी कि क्या कितनी पोस्ट हैं ऐसी जेईओ की जिसमें केवल प्रमोशन के थ्रू जो है जिन्हें फिल किया जा रहा है, क्योंकि पर्टिकुलर कोटा होता है कि इतने परसेंट आपको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट करनी है, इतने परसेंट जो है प्रमोशंस के थ्रू होगा। क्या आप कह रहे हैं कि हंड्रेड परसेंट जो है इन्हीं को प्रमोट किया जा रहा है, जो यंगस्टर्स हैं उन्हें एंटर ही नहीं करने दिया जा रहा?
मैम, आपने कोटा की बात की है तो मैं आपसे ये बात शेयर करना चाहूँगा कि जो एग्रीकल्चर रिक्रूटमेंट का जो पॉलिसी थी उसमें एक एस आर ओ टू था, S R O zero two, जिसके तहत J K S S R B exam conduct करेगी और एग्रीकल्चर ग्रेजुएट जो है वो जूनियर एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर के लिए फॉर्म भरेगा और उस पोस्ट पे वो लगेगा। वो कहता था एस आर ओ टू। इन लोगों ने 2017 में गवर्नमेंट के साथ मिलके एस आर ओ ही चेंज करा दिया, उसको अमेंड करा के एक नया एस आर ओ बनाया, S R O four four two, जिसमें साफ साफ क्लियर कट लिखा हुआ है कि no direct recruitment and hundred percent promotion. मतलब जितने भी ए ई एज़ हैं उनको ही, और उसमें लिखा हुआ है madam with special reference to A E As, मतलब आप सोचिए कि कितना बड़ा ब्लंडर इन्होंने किया। आर्टिकल 14, आर्टिकल 16 की इन्होंने वायलेशन की, कानून की वायलेशन की, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, कि उन्होंने वहाँ पर मेंशन कर दिया कि with special reference to A E As जो है वो प्रमोशन की जाएगी और नो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। जबकि हर एक डिपार्टमेंट में आप देखिए, चाहे वो मेडिकल डिपार्टमेंट है, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में है, हर एक डिपार्टमेंट में एक कोटा सेट होता है कि 60% जो है वो फ्रेशली ग्रेजुएट्स को लिया जाएगा वाया एस एस आर बी और वाया पी एस सी, और जो 40% या 35 टू 5% जो है वो कोटा होता है डिपार्टमेंटल प्रमोशंस का, जिसमें कि वो जो डी पी सीज हैं, जो प्रमोशंस हैं वो करते हैं। लेकिन इकलौता मात्र ऐसा डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर जिसमें 100% प्रमोशंस और एक ही स्पेशल तबके को दी जा रही है। मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि इतना फेवरेटिज्म और इतने लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं। एडवोकेट अभिनव शर्मा जी ने इतना इंटरेस्ट लिया उनके लिए, और इवन कि मैं ये भी सुन के हैरान हो गया कि अभिनव शर्मा जी ने ये तक कह दिया कि मैं गारंटी देता हूँ। आप सभी जानते हैं वो एक एडवोकेट हैं, वो लॉ प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं, लेकिन उनके पास कोई गवर्नमेंट का कोई पद नहीं है, उनके पास कोई डेजिग्नेशन नहीं है, वो ना कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं ना ही वो एलजी हैं जो उन्होंने डिसीजन ले लिया। अगर वो आश्वासन देते तो हमें समझ में आता कि वो ट्राई कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने वन साइडेड बात सुनी और उन्होंने इतना तक डिसीजन ले लिया कि मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ उनकी डीपीसी हो जाएंगी। तो इसमें कोटा की तो आप बात छोड़िए, इसमें इन्होंने पूरी तरह से जो आर्टिकल 16 है, जो कि हर एक इंडिविजुअल को, हिंदुस्तान के हर एक इंडिविजुअल को अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है, इक्वल अपॉर्चुनिटी जॉब और एम्प्लॉयमेंट के रिलेटेड, उसको पूरा क्लियर कट वायलेट इन्होंने किया है।
आपसे समझना चाहूँगी कि पिछले इतने सालों में क्या जो एग्रीकल्चर के पास आउट्स हैं उनके लिए क्या कोई भी पोस्ट निकली है जिसके लिए आप अप्लाई कर सकें, जिसके लिए आप कम्पीट कर सकें, या फिर इसी तरीके से सिस्टम जो है चला आ रहा है और आज भी सिस्टम वही है?
मैम, जब से ये ए ई एस का मसला ये जो चला है, जब से ये बैच आया है, ये मैं आपको कहना चाहूँगा आपके माध्यम से कि इतना इन्होंने मनहूसियत फैलाई है, ये लोग इतने सेल्फिश हैं कि इन लोगों ने उसके बाद कोई पॉलिसी आने ही नहीं दी रिक्रूटमेंट की। आप यकीन नहीं मानेंगे कि पिछले पंद्रह सालों से तो पोस्टें आई नहीं, और 2014 में या 15 में जब पोस्टें 70 पोस्टें जो है डिपार्टमेंट ने एडवर्टाइज़ की जेईओ की, तो इन लोगों ने उस पर भी स्टे ले लिया। लेकिन जब वो जुडिशरी के पास गया मुद्दा तो हमारे स्टूडेंट्स जीत गए और आज वो डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि ये लोग गलत थे, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने एसआरओ बनवाया, पता नहीं कैसे बनवाया, पता नहीं क्या इनके लिंक्स थे उस टाइम पे कैबिनेट मंत्री हंजूरा साहब के साथ कि इन्होंने एसआरओ चेंज करवाया। लेकिन पिछले पंद्रह साल से कोई भी पॉलिसी ऐसी नहीं बनी, कोई भी रिक्रूटमेंट पॉलिसी ऐसी नहीं बनी, स्पेशली एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स के लिए, जो कि हमें जॉब अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करे। और इसके साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हर साल दोनों यूनिवर्सिटीज़ से, इवन की स्क्वाश कश्मीर या स्क्वाश जम्मू हो, हर साल नंबर ऑफ़ सीट्स बढ़ रही हैं बीएससी एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स के लिए, हर साल उनका फ़ीस जो स्ट्रक्चर है वो रिवाइज हो रहा है। लेकिन एंट्री तो हो रही है, लेकिन एग्जिट के लिए कोई हमारा स्कोप नहीं है। मतलब हमारे स्टूडेंट्स बीएससी, एमएससी, पीएचडी करके क्या करेंगे? डिपार्टमेंट में पोस्टें हैं, ऐसा नहीं कि डिपार्टमेंट में पोस्टें नहीं है। आज की डेट में कम से कम 1500 से 1700 जेईओ की पोस्ट वैकेंट है, क्योंकि एम्पल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ जो हैं वो रिटायर हुए हैं। लेकिन इनका कोई ऐसा माफिया, कोई लॉबी इनकी बनी है और ये लोग चाहते हैं और ये लोग उसी के लिए लगे हुए हैं कि हम ही लोगों को प्रमोट किया जाए और डायरेक्टली तो किसी को रिक्रूट ही नहीं किया जाए।
पहले भी आपने प्रोटेस्ट किया था, उसके बाद M O S N P M O doctor Jitendra Singh ने इंटरवीन किया और उन पोस्ट को विड्रॉ किया गया। अब आप कौन सा कदम उठाएंगे? क्या आप प्रोटेस्ट करेंगे? क्या आप ये कोशिश करेंगे कि ये जो डीपीसीज बनाई गई है, जो कश्मीर में ऑलरेडी हो चुका है, उस डिसीजन को वापस लिया जाए, या फिर आप भी कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे ताकि ये मामला ख़त्म हो वंस एंड फॉर ऑल?
देखिए, अल्टीमेटली ऐसा है, लास्ट टाइम भी एक ही दिन में डिसीजन, आप देखिए इतना बड़ा ब्लंडर इन्होंने किया था कि इनको एक दिन में, हमने तो पूरी प्लानिंग की थी कि हम प्रोटेस्ट करेंगे, लेकिन एक दिन में इन्होंने डिसीजन विड्रॉ किया, इसका मतलब उसमें लैक्यूनास थे। और उसके बाद लॉकडाउन का दौर आ गया, कोविड का दौर आ गया, सब सब कुछ शांत हो गया। हमें उम्मीद थी कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह शायद इसमें इंटरवीन उन्होंने किया है तो कोई ऐसी पॉलिसी तैयार करवाएंगे या वो इंस्ट्रक्शंस देंगे, क्योंकि जम्मू में तो सारे नेता सोए रहते हैं। मैंने देखा कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी को इंटरवीन करना पड़ा, जम्मू के इवन की जो रूलिंग पार्टी के नेता थे, जो नॉन रूलिंग पार्टी के नेता हैं, वो लोग फिर हमारे सपोर्ट करते रहे। अंकुर शर्मा जी थे, चौधरी लाल सिंह जी थे, हर्षदेव सिंह जी थे, ये सभी लोग हमें सपोर्ट करते रहे। लेकिन जो रूलिंग पार्टी थी, जो फॉर्मर गवर्नमेंट थी, उनकी किसी भी नेता ने कोई ऐसा बयान नहीं दिया कि जिसके तहत ये कह सकें कि इनकी सिंपथी हमारे साथ भी है, और वन साइडेड इनकी हमेशा सिंपथी रही। और इस टाइम तो हम बिल्कुल मतलब हम बिल्कुल हैरान परेशान है कि अब तो इनकी उन्होंने गारंटी दे दी कि डीपीसी हो जाएगी। तो आप समझिए एक बार डीपीसी हो गई, प्रोसेस हमारा हॉल्ट पे हो गया, तो अब आने वाले 20-25 साल तक कोई रिक्रूटमेंट नहीं होगी। अब हमें जब ऐसा आ गया सूली पे जब हम लोग चढ़ गए हैं तो हमें कोई ना कोई हार्श डिसीजन लेना पड़ेगा। लेकिन अभी कोविड की गाइडलाइंस हैं, एसओपीज़ फॉलो करने पड़ते हैं, इसलिए हम उसको भी जो है नेगलेक्ट नहीं कर सकते।
इसलिए हम अब मीडिया का सहारा ले रहे हैं कि फ़िलहाल किसी तरीके से हमारी ये बात ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के पास पहुँचे और ये इस मुद्दे में इंटरवीन करें और ख़ुद इसमें एक पॉलिसी एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स के लिए बनाएं। नहीं तो मैं आपके माध्यम से जितने भी हमारे ये भाई एग्रीकल्चर टेक्नोक्रेट्स के पेरेंट्स हैं वो देख रहे हैं, मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि इसमें कोई फ्यूचर आपका अब नहीं रहा। और जितने माँ बाप ये सोच रहे हैं इस साल या अगले साल कि हम अपने बच्चों को एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स बनाएंगे, एग्रीकल्चर में एडमिशन दिलाएंगे, तो इतनी पढ़ाई है, इतने सब्जेक्ट्स हम लोग पढ़ते हैं, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि at the end of the day आपके बच्चे को एक नॉर्मल बैंक पीओ के लिए या फिर असिस्टेंट के लिए ही कम्पीट करना है, क्योंकि आपके डिपार्टमेंट में जिस जो बच्चा आपकी पढ़ाई करेगा उस प्रोफेशन में जॉब्स ही नहीं है, कोई पॉलिसी ही नहीं है, कोई रिक्रूटमेंट पॉलिसी ही नहीं है उनके लिए।
दिव्यांश, क्या कहेंगे, क्योंकि बहुत बड़ी बड़ी बातें की गई थी, ये कहा गया था कि जिस तरीके से पुरानी सरकारों ने नौकरियां बांटने का काम किया जम्मू कश्मीर में, अब वो नहीं होगा, अब रिक्रूटमेंट मेरिट बेसिस पर होगी, अब जम्मू कश्मीर के युवाओं के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जाएगी, अब जम्मू कश्मीर के युवा जो हैं वो कम्पीट करेंगे, कम्पीट करने के बाद मेरिट बेसिस पर सिलेक्ट होंगे। लेकिन जब आप देखते हैं कि असल में डिपार्टमेंट्स में क्या हो रहा है तो वही पुराना किस्सा है, बस शक्ल बदली हुई है। तो क्या कहेंगे कि क्या कोई बदलाव आपको जम्मू कश्मीर की रिक्रूटमेंट पॉलिसी में देखने को मिल रहा है?
हम तो ये कहते हैं कि एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स की अगर स्पेशली बात करूँ तो इनके लिए कोई रिक्रूटमेंट पॉलिसी ही नहीं है। इनके लिए तो कोई रिक्रूटमेंट पॉलिसी नहीं है कि आपको किस तहत हम रिक्रूट करेंगे, ये इवन कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब को भी नहीं पता। कभी वो कहते हैं कि मर्जर होगा, कोई बच्चा उनको अगर मैसेज करता है पर्सनल तो वो उनको कहते हैं नहीं आप शांत रहिए, आपके लिए बहुत पोस्टें आ रही हैं। मुझे ये समझ नहीं आ रहा, जब आपके पास कोई पॉलिसी नहीं है पोस्ट कहाँ से आएगी? जब
कितना समय हो गया रीऑर्गेनाइज रीऑर्गेनाइज ही होते हुए डिपार्टमेंट को?
मैम, ये कम से कम आठ महीने या एक साल से प्रोसेस चल रहा है कि हम रीऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं, रीऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं, हम लोग इसको सही कर देंगे, हम लोग आपके लिए रिक्रूटमेंट लाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। उसके अलावा अब आप देखिए बाकी जो है पंचायत असिस्टेंट हो, बैंक पीओ हो, काफ़ी टाइम से एग्ज़ाम हुआ था, उसके बाद रिजल्ट काफ़ी लेट आया, उसके बाद अब ज्वाइनिंग पता नहीं कब होगी, उसके बाद दो साल वो प्रोबेशन पे रहेंगे। तो जम्मू कश्मीर की जो रिक्रूटमेंट पॉलिसी है फ़िलहाल आप पोस्टें एडवर्टाइज़ कर रहे हो नॉर्मल बेसिस पे, प्रोफेशनल कोर्सेज हमारे एग्रीकल्चर में तो चलो नहीं कर रहे, लेकिन आपने पंचायत की की, आपने एक्साइज की की, बट उसको आप फिल करते करते इतना टाइम हो जाता है कि दो चार साल तो उस स्टूडेंट के ऐसे ही निकल जाते हैं। वो मेंटली इतना, आज की डेट में हर एक इंसान फाइनेंशियली इतना स्टेबल नहीं होता कि वो दो चार साल तक अपना गुजारा वैसे चला सके। पेरेंट्स पता नहीं कैसे कैसे करके अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, कोई लोन लेके बच्चों को पढ़ा रहा है, किसी किसी तरीके से वो अपने बच्चों की ज़रूरतें पूरे कर रहे हैं, हॉस्टल्स की फ़ीस स्ट्रक्चर रिवाइज हो रहे हैं, महंगाई बढ़ती जा रही है। और उसके बाद आपके पॉलिसीज़ देखिए, आप रिक्रूटमेंट मतलब बच्चे ने एग्ज़ाम क्वालिफाई कर दिया, बच्चे का लिस्ट में नाम आ गया, उसके बाद भी उसको दो साल वेट करना पड़ेगा कि मेरी ज्वाइनिंग होगी, ज्वाइनिंग के दो साल तक आप उसको बेसिक सैलरी देंगे, तो कब जाके आप अपनी रिक्रूटमेंट पॉलिसीज़ को बदलेंगे और कब जाके हमारी डेवलपमेंट होगी? ये तो मुझे लगता है बद से बदतर हालत होती जा रही है डे बाय डे, और बड़ी बुरी हालत है। और हमारे जितने भी भाई बंधु हैं, चाहे वो नॉन प्रोफेशनल कोर्सेज़ के हैं, चाहे छोटी छोटी एसोसिएशंस के हैं, चाहे डेंटल एसोसिएशन के हैं, हॉर्टिकल्चर एसोसिएशन के हैं, जो मेंबर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, मैं उन सभी से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि ये टाइम है, यहाँ पर आप यूनाइट हो जाइए आप सभी लोग, और जॉइंट मेमोरेंडम एक ऑनरेबल एलजी साहब को दीजिए, क्योंकि जो नीचे की लॉबी है वो बहुत ज़्यादा वर्स्ट है, बहुत स्ट्रॉन्ग है, वो आपकी बात ऊपर तक नहीं पहुँचने देती। और इन्हीं की रिक्रूटमेंट पॉलिसीज़ की वजह से इतने इतने ब्लंडर इन्होंने किए हैं, क्योंकि इनको पता ही नहीं है कि रिक्रूटमेंट पॉलिसी यहाँ की बात वहाँ पर है, वहाँ की बात यहाँ पर है, कोई एक सिस्टम नहीं है। कोई कहता है डीपीसी होगी, कोई कहता है मर्जर होगा, कभी कहते हैं, आप अपनी ही वीडियो में नीचे आप देखिए कुछ एईएस जो उनके थे वो कह रहे थे हम मर्जर चाहते हैं, क्योंकि डीपीसी में तो एक लॉट प्रमोट हो रहा है, उससे सबको तो बेनिफिट होगा नहीं। और फिर ये कहते हैं कि हम जम्मू कश्मीर के फार्मर्स को सर्व करना चाहते हैं। मैडम, जब आपकी सैलरी फिफ्टी थाउजेंड है तो आपके दिमाग में ये चल रहा है कि मेरी प्रमोशन होगी और मेरी सैलरी बढ़ेगी, तो फिर आपके दिमाग में ये नहीं है कि मैं फार्मर्स को सर्व करूंगा। आपके दिमाग में वो मॉनेटरी टर्म्स चल रही हैं, आपके दिमाग में वो फाइनेंशियल वो सिस्टम चल रहा है कि मेरी सैलरी बढ़ जाएगी, मेरी प्रमोशन। और मेजोरिटी जितने भी एईएस हैं, मैं आपको बता दूं मैडम, इनके बिजनेस चल रहे हैं, सबके बिजनेस चल रहे हैं। तो ये सब फ्रॉड है कि डिस्क्रिमिनेशन है, ये सब फ्रॉड है इनके साथ कि इनको हक नहीं मिल रहा, डीपीसी प्रमोशन, ये सब, ये सब इनको एक लालच है अपनी वो बड़ा, क्योंकि इनको फ्री फंड में लगा दिया गया है। कोई पॉलिसी, मैं इनको सीधा कहता हूँ कि competition करवा दो इनका हमारे बच्चों के साथ। अभी ये लोग पाँच पाँच दस दस साल से ये डिपार्टमेंट में हैं, इनको तो ज़्यादा जानकारी होगी। अभी भी इनका competition करा दो हमारे स्टूडेंट्स के साथ, एग्रीकल्चर टेक्नोक्रेट्स के साथ, हम इनको कहीं टच नहीं होने देंगे दूर दूर तक। तो ये सब एक ऐसे एक पावर लेने के लिए, ग्रास्प करने के लिए, और एक फन, इसमें पॉलिटिकल एजेंडाज हैं। अब मुझे ये समझ नहीं आया कि अभिनव शर्मा जी को इतनी, अगर वो लॉ प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं, क्या उन्होंने S R O four four two को स्टडी नहीं किया होगा? क्या उनको नहीं पता कि यहाँ पर हमारे एग्रीकल्चर के बच्चे सफ़र करेंगे? तो किस तहत उन्होंने ऐसे एश्योरेंस दे दी? इसका मतलब ये है कि पॉलिटिकल एजेंडाज भी इसके पीछे हैं। ये बहुत बड़ा एक लॉबी बनाई हुई है जहाँ पर स्टूडेंट्स बेचारे, क्योंकि आपको पता है स्टूडेंट्स फाइनेंशियली भी इतने स्ट्रांग नहीं होंगे कि पाँच सात लाख रुपए कोई वकील की फ़ी अफोर्ड कर सके, और ये लोग तो ऑलरेडी सैलरीड एम्प्लॉय हैं, तो इनके पास फाइनेंशियली भी ये लोग स्ट्रांग हैं। तो आप देखिए तभी इनको इतना फेवरेटिज्म दिया जा रहा है डिपार्टमेंट के द्वारा भी, इवन की सेक्रेटरीट से भी इनको इतना फेवरेटिज्म मिल रहा है, इनकी डीपीसीज हो रही हैं, कश्मीर वाले तो इनसे बहुत आगे निकल गए हैं। तो ये सारा मैम जो लॉबी बनी हुई है, इसमें अल्टीमेटली नुकसान हमारे लोगों का है, हमारे यूथ का है, जो दिन ब दिन हालत बद से बदतर होते जा रही है।
आपने साफ तौर पर सुन लिया कि इनका ये कहना है कि बातें तो बड़ी बड़ी की जा रही हैं, लेकिन ग्राउंड पर बदल कुछ भी नहीं रहा। अलग अलग बच्चे जो एग्रीकल्चर के अलग अलग कोर्सेज कर रहे हैं, वो ये परेशान है कि हमारे लिए पोस्ट कब निकलेगी, और वो लोग जिन्हें एडजस्ट किया गया है डिपार्टमेंट में, जिन्हें एब्जॉर्ब किया गया है डिपार्टमेंट में, उनकी अब प्रमोशन की भी बारी आ रही है, हमें तो एंटर करने का भी मौका ही नहीं मिल रहा।